हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि क्या High school करने के बाद, 10th class complete करने के बाद आपको diploma करना चाहिए। It means polytechnic, जिसको आप diploma engineering बोलते हो, वो आपको करना चाहिए या नहीं। तो मैंने इसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, आपको कब करना चाहिए डू और नेवर do, कभी नहीं करना चाहिए। इन दो कैटेगरीज के बारे में आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा विदाउट स्किप किए। तो आइए टॉपिक को एक्सप्लोर करते हैं। जैसा कि मैंने लिखा है diploma आफ्टर 10th, तो अभी जिनको 12th के लिए कंसिडरेशन करना है वो इन पॉइंट से कुछ ज़रूर हेल्प ले सकते हैं, बट स्पेसिफिक ये वीडियो High school वालों के लिए है, उन लोगों के लिए ये चीज़ें बहुत मायने रखती हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा डू, मतलब आप करो, कब करना है आपको, ठीक है। तो एक कॉमन सी चीज़ है कि आपको polytechnic या diploma करने के लिए दो रास्ते होते हैं। पहला है जिसमें से एंट्रेंस एग्ज़ाम, तो मैं कहूँगा कि आप एंट्रेंस एग्ज़ाम दीजिए। जैसा कि मैं, अ, यूपी से हूँ, तो यूपी में जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है उसका जो नेम है वो होता है J double E C U P, joint entrance examination council Uttar Pradesh. इसके थ्रू एग्जामिनेशन होता है। ओके, यहाँ पे जो भी मार्क्स और रैंक आते हैं, फिर आपकी होती है काउंसलिंग। फिर काउंसलिंग में आपको गवर्नमेंट, प्राइवेट और एडेड कॉलेजेस मिलते हैं। ये तीन प्रोसेस है। एडेड कॉलेज मिल सकता है, गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है और प्राइवेट कॉलेज भी मिल सकता है। ये तो आम बात है। दूसरा ऑप्शन क्या है, डायरेक्ट एडमिशन का। जिनको अपना मनचाहा कॉलेज काउंसलिंग में नहीं मिला या किसी ने जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम ही नहीं दिया था, वो किसी, अ, प्राइवेट यूनिवर्सिटी या प्राइवेट कॉलेज से जाके डायरेक्ट एडमिशन लेके diploma कर सकता है। अब आते हैं मेन टॉपिक पे। आपको करना है अगर जल्दी जॉब चाहिए, कंसिडरेशन आपको लेके चलना है, जल्दी जॉब चाहिए। पहला पॉइंट कि आप High school करने के बाद दो साल इंटर करेंगे, intermediate 12th, फिर आप बीटेक करने जाएंगे, फिर कहीं जाके आपकी जॉब लगेगी। तो इसमें टोटल लगेगा कितना, छः साल। और अगर इन बिटवीन आपने जेईई मेंस और एडवांस के लिए अगर प्रिपेयर किया है, साल दो साल उसमें भी, अ, लगा दीजिए, तो ये छः साल हो गए, करीब आठ साल। ठीक है, निकल गया वो तो अलग बात है, नहीं निकला तो दो साल जो गए उसको मिला के टोटल होता है आठ साल। ठीक है, आपने High school किया, High school के बाद दो साल आपने किया 12th, plus दो साल आपने किया तैयारी, प्लस चार साल आपने किया बीटेक, ये हो गया टोटल आठ साल।
ठीक है, आठ साल लग गए आपको जॉब मिलने में। और अगर ये दो साल की तैयारी मैं हटा देता हूँ, 12th के बाद डायरेक्ट अगर ने आपने किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया तब भी आपको लगते हैं सिक्स ईयर्स। और अगर आप 10th के बाद जाते हो तो सीधा आपको तीन साल के बाद जॉब लग जाती है। तो कहाँ छः साल या आठ साल, कहाँ तीन साल बाद आपकी जॉब लग गई। तो पहला तो कंडीशन ये है कि अगर आपको जल्दी जॉब चाहिए तो आप diploma करिए, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा है कि अगर नॉट गुड इन स्टडी, अगर आप पढ़ने में अच्छे नहीं हैं, जैसे आपको High school में ही पता लग जाएगा कि आपका मैथ्स वीक है, फिजिक्स वीक है, केमिस्ट्री वीक है। अब आप intermediate में जाओगे तो आपको अगर पीसीएम लेके पढ़ना है, अगर engineering करनी है तो पीसीएम लेके आप पढ़ोगे तो आप वीक हो। तो आपका जो पीसीएम है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, ये तीनों में आप वीक हो तो आप इतना लंबा चौड़ा सिलेबस कवर नहीं कर सकते, नहीं पढ़ सकते और आपको डर है, तो आप diploma की तरफ High school के बाद जा सकते हो। हालांकि फर्स्ट ईयर में diploma के आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ दोनों तीनों मिलेगा और ये intermediate लेवल का ही होता है, 12th क्लास लेवल का ही होता है। बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक या सिलेबस जो होता है वही इसमें होता है। बहुत ज़्यादा सिलेबस कवर नहीं किया गया है, मेन मेन टॉपिक्स और मेन मेन चीज़ों को ही कवर किया गया है। तो यहाँ भी होगा बट उतने ब्रॉड लेवल पे नहीं होगा, पहली चीज़, ठीक है। तो अगर आप पढ़ने में अच्छे नहीं हैं तब भी आप diploma की तरफ जा सकते हैं। तीसरा, लेस मनी, मतलब आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, ठीक है, फाइनेंशियली जो है इशूज़ हैं, फाइनेंशियल इशूज़ हैं या फाइनेंशियली वीक हैं कह सकते हो, आपके पास पैसा नहीं है। तो मैं आपको बताऊं कि अगर आप High school में हो, ठीक है, High school में जाने के बाद अगर आप एंट्रेंस एग्ज़ाम निकाल लेते हो और किसी गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन हो जाता है आपका, तो मान लीजिए कि आपकी जो पूरी फ़ीस है वो रिटर्न आ जाती है स्कॉलरशिप के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ मान लीजिए आपकी जो पढ़ाई है वो तो फ्री में हो जाएगी। प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस ज़्यादा होती है, लेकिन यहाँ भी स्कॉलरशिप इतना आ जाता है कि बहुत ज़्यादा आपको फील नहीं होगा कि मेरी बहुत ज़्यादा फीस लग रही है। ऐसे ही एडेड कॉलेजेस में भी होता है, एडेड कॉलेजेस में भी फ़ीस रिटर्न आता है, बट गवर्नमेंट से थोड़ा ज़्यादा एडेड कॉलेज की फ़ीस होती है। तो diploma अगर आपने एडेड या गवर्नमेंट में निकाल लिया तो फीस लगभग आप मान के चलिए ना के बराबर है। प्राइवेट में थोड़ा बहुत आपको लग जाएगा, उतना नहीं लगेगा कि अगर आपके पास पैसा कम है तो नहीं कर पाओगे। तो लेस लेस मनी अगर आपके है, फिनेंशियली वीक हो, तब भी आप diploma की तरफ जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कर लो, नौकरी लग जाएगी जल्दी।
अब मैं कहता हूँ नेवर do, कभी मत करो diploma. कब? जिसमें सबसे पहला पॉइंट है दोस्तों, टारगेट टू do BTech. इस पॉइंट पे ज़रा ध्यान दीजिएगा। आप High school पढ़ के निकल रहे हो और अगर आपका टारगेट है कि मुझे बीटेक करना था और ये अगर अप्लाई हो रहा है कि फिनेंशियली आप वीक हो, ठीक है, तो एक बार मुझे लगता है सोचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि फिनेंशियली अभी वीक हो लेकिन आपका जो टारगेट है ना वो बीटेक करने का है, तो यार कहीं से ना एजुकेशनल लोन वगैरह लेके आप बीटेक ही करो, ठीक है, मेरा कहना ये है। तो टारगेट अगर बीटेक का है तो टेन प्लस टू करो और बीटेक के लिए देखो जेई मेंस का पेपर दो, वो सब करो आप। दूसरा है दोस्तों, फिनेंशियली अगर आप गुड हो, अगर आपको फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, तो आप बीटेक की तरफ ही जाइए, diploma की तरफ मत जाइए, ठीक है। तीसरा कंडीशन है, अगर आप पढ़ाई में अच्छे हो, आपको यार फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ अच्छा है, तो फिर मैं वही आपको कहूँगा कि अगर आप पढ़ने में अच्छे हो और फिनेंशियली वीक हो तो फिर मैं यही कहूँगा कैसे तैसे करके ना लोन लेके या किसी से जो है कर्जा लेके आप अपना बीटेक ही कंप्लीट करो, diploma की तरफ मत जाओ। अगर आप पढ़ने में आपको लगता है आप अच्छे हो, नहीं तो बाद में आपको रिग्रेट फील होगा। अगर आपको हाई ग्रोथ चाहिए, चौथा पॉइंट ये है कि अगर आपको इन फ्यूचर 10 साल 12 साल 15 साल बाद एक अच्छे पोजीशन पे जाना है, अच्छी ब्रांड कंपनी में एक अच्छे लेवल पे मेंटेन होके चलना है, अच्छी ग्रोथ चाहिए, है ना, तो ये चौथा जो पॉइंट है हाई ग्रोथ, अगर ये आप माइंड में सोच के चल रहे हैं ना तो आपका एम बिग होना चाहिए, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप बीटेक करिए, बीटेक के बाद आप एमटेक कर सकते हैं, नहीं तो एटलीस्ट बीटेक तो करिए अगर आपको अच्छा ग्रोथ चाहिए तो। दूसरे नंबर पे आ जाते हैं, मान लो कि आपने 10th के बाद diploma कर लिया, ठीक है, तब तक आपको नहीं पता था कि मुझे बीटेक करना है, ठीक है। अब आप ये हाई ग्रोथ के लिए परेशान हो रहे हो कि मुझे हाई ग्रोथ भी तो यार चाहिए होगा, तो आप diploma के बाद ना एक पेपर होता है ये लीट का, लेटरल एंट्री एग्जामिनेशन टेस्ट, इसके बाद आपको क्या होगा, बीटेक सेकेंड ईयर में एडमिशन मिल जाएगा। लीट के थ्रू आपको बीटेक सेकेंड ईयर में एडमिशन मिल जाता है। लीट का जो एग्ज़ाम होता है दोस्तों, ये क्या होता है, कुछ सेंट्रल लेवल के एग्जामिनेशन होते हैं जो क्यूट के थ्रू होते हैं, बाकी स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन होते हैं। बट इशूज़ क्या है कि इसमें जो सीटें होती हैं लेटरल एंट्री की, ये कम होती हैं, इसीलिए इसमें कंपटीशन जो है बहुत हाई होता है। तो आप ये मत समझो कि लीट के थ्रू बहुत आसानी से आप बीटेक के सीटें मिल जाएंगी आपको गवर्नमेंट कॉलेजेस में। तो लेस सीट्स होती हैं, कंपटीशन बहुत हाई होता है, बट आपके पास ये ज़रिया है। एक और ऑप्शन है कि अगर आप लीट के थ्रू नहीं जाते हो तो आपके पास ऑप्शन है डायरेक्ट एडमिशन का।
डायरेक्ट एडमिशन है दोस्तों, जो आप diploma के बाद आपकी जो परसेंटेज वगैरह है उसके कट ऑफ के अकॉर्डिंगली आपको प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ या प्राइवेट कॉलेजेस में बीटेक सेकेंड ईयर में भी एडमिशन मिल जाता है। सभी कॉलेजेस में नहीं मिलता है क्योंकि काउंसलिंग के थ्रू मल्टीपल लोग जो है प्राइवेट कॉलेजेस में भी जाते हैं, इस वजह से आपको बहुत कंपटीशन वहाँ भी मिलेगा। ठीक है, तो आई थिंक ये पॉइंट्स जो हैं सारे आपको क्लियर हो गए होंगे कि मैं आपको समझाना क्या चाह रहा था कि आपको diploma High School के बाद कब करना है और कब नहीं करना है। आई थिंक दोस्तों आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और ऐसे ही टेक्निकल इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं इस चैनल पे लाता रहता हूँ। चैनल पे नए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। मिलते हैं किसी और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत सारा ख्याल रखिए। Take care.